नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्लासेस से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में, जो कि political science से यानी कि राजनीति शास्त्र से संबंधित होने वाले हैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि नई शिक्षा नीति पर आधारित होने वाले हैं। और साथ साथ में आप सभी को मालूम है कि इस बार नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग सेमेस्टर प्रणाली भी लागू हुई, तो उसी के अकॉर्डिंग ये सारे क्वेश्चन और आंसर आपके सामने मैं पेश करूंगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर आप लोग ध्यान से समझेंगे और ध्यान से आप लोग उसको रीड करेंगे और आप लोग बाद में भी पढ़ेंगे तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपको काफ़ी मदद मिलेगी। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे छात्रों का जो सब्जेक्ट है वो राजनीति शास्त्र है। और साथ और साथ साथ में ये भी मैं बात आपको बता दूं कि इस बार नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग इस बार जो है आप सभी के एग्जाम है वो रिटर्न होने वाले हैं, जिनको नहीं मालूम उनके लिए रिटर्न होने वाले हैं। तो लगभग लगभग first first year, second year, third year, तीनों ईयर के छात्रों के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिमिलरिटी आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है, क्वेश्चन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ध्यान से समझेंगे बीए के छात्र जिनका भी सब्जेक्ट ये है, ठीक है, राजनीति शास्त्र। तो पहला क्वेश्चन यानी कि 20 नंबर से हम स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले के जो क्वेश्चन है 1 से लेकर 19 तक यानी कि 19 तक, वो मैंने पिछले की वीडियो में आप लोगों को क्वेश्चन आंसर सहित बता दिया, तो उसके आगे हम बढ़ेंगे, ठीक है। तो जो छात्र नहीं देखे वो जाके चैनल पर देख सकते हैं, ठीक है, वीडियो को देखने के बाद। इसमें पहला नंबर क्वेश्चन यानी कि 20 नंबर है आज के इस वीडियो का, वो लिखा है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होने की योग्यता, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होने की क्या योग्यताएं होनी चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, क्या क्राइटेरिया होनी चाहिए, ठीक है, एजुकेशन क्या होना चाहिए, ठीक है, या उनकी जो क्वालिफिकेशन वो क्या होनी चाहिए, ठीक है। तो आप लोगों का आंसर में लिख देना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन राजनीति शास्त्र अगर आप पढ़ेंगे तो आपको मैं पूरी तरह समझाने का प्रयास करूंगा, आप लोगों के रग रग में बस जाएगा, यह ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर उत्तर में लिखा है कि सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए निम्न में योग्यताएं होनी चाहिए। पहला वो होना चाहिए, नंबर एक है, वह भारत का नागरिक हो। सर्वप्रथम वो भारत का नागरिक हो, यानी कि वो इंडियन, ठीक है, इंडियन होना चाहिए, इंडियन, याद रखिएगा। दूसरा वह है दूसरा है कि वह किसी या वह किसी या कई उच्च न्यायालयों में कम से कम पाँच वर्ष तक न्यायाधीश रहा हो या एक या कई उच्च न्यायालयों में दस वर्ष तक अधिवक्ता रहा हो। ये ध्यान में रहिए, रखिएगा। अधिवक्ता का मतलब आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है, कि वह किसी उच्च न्यायालय में दस वर्ष तक अधिवक्ता रहा हो या फिर पाँच साल का वो न्यायाधीश कहीं पर किसी उच्च न्यायालय में रहा हो, तो ये अगर उसके पास योग्यता है तो वो सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश, ठीक है, के पद के लिए योग्य है। ओके, नेक्स्ट इसी में है लिखा है कि ए थ्री थ्री नंबर पे है, उसकी आयु सिक्सटी फाइव वर्ष से कम हो, यानी कि पैंसठ साल से ज़्यादा उसकी उम्र ना हो, पैंसठ साल से कम होनी चाहिए। और नेक्स्ट लिखा है कि यानी कि चार नंबर जो उसकी होनी चाहिए योग्यता, राष्ट्रपति की दृष्टि से कानून का ज्ञाता हो, यानी कि राष्ट्रपति जो राष्ट्रपति होते हैं उनकी दृष्टि से कानून के बारे में उसको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है, वो भी राष्ट्रपति के दृष्टि से, याद रखिएगा। तो ये सारे अगर उसके अंदर क्वालिटी या फिर आप लोग कह सकते हैं जो योग्यता हो, तो वो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के पद के लिए प्रॉपरली यानी कि पूर्णतया योग्य है।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है, लिखा है कि सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियाँ क्या क्या हैं। तो सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियाँ आप लोगों को हम बताएँगे। यहाँ पर लिखा है उत्तर में कि भारतीय न्यायपालिका सर्वोच्च है, उसे कानून की व्याख्या का अधिकार दिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय की प्रमुख शक्तियाँ निम्नलिखित है या निम्नवत हैं, जो कि आपको पॉइंट वाइज दी गई हैं। बहुत ही सरल भाषा में मैंने आप लोगों को समझाने का प्रयास किया, वो सारे क्वेश्चन का आंसर सरल भाषा में पॉइंट वाइज है, ज़रा सा कन्फ्यूजन आप लोगों को नहीं होगी। पहला आप लोगों को लिख देना है कि जो पहली शक्ति है वो है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, दूसरा है अपीलीय क्षेत्राधिकार, तीसरा है, ठीक है, परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार, नेक्स्ट है अधीनस्थ न्यायालयों पर नियंत्रण, नेक्स्ट है न्यायिक, ठीक है, पुनर्विलोकन की शक्ति, ठीक है, पुनर्विलोकन की शक्ति, नेक्स्ट है मौलिक अधिकारों का रक्षक, नेक्स्ट है न्यायिक पुनरीक्षण, और नेक्स्ट है अभिलेखा न्यायालय, और नेक्स्ट है राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा। तो ये रही सर्वोच्च न्यायालय की मुख्य शक्तियाँ जो कि आप लोग ने देखी। ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। हालांकि जो भी क्वेश्चन मैं आंसर बता रहा हूँ वो टॉप ही लेवल के हैं। ये कोई कोई ए, कोई ना कोई क्वेश्चन आपको जरूर एग्जाम में देखने को मिलेगा, क्योंकि सारे क्वेश्चन संभवित हैं एग्जाम के लिए, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है कि भारतीय राष्ट्रपति किन परिस्थितियों में सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेता है। मैं आपको ये भी बता दूं कि ये सारे क्वेश्चन आप सभी पैटर्न आप सभी को मालूम ही है ना कि कुछ क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय, कुछ लघु उत्तरीय, कुछ विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन आएंगे। हालांकि कई यूनिवर्सिटियों में बहुविकल्पीय, अति लघु उत्तरीय और अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय, इनका पैटर्न हो सकता है। लेकिन ये सारे क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में वो सारे अति लघु उत्तरीय बेस के हैं। आंसर आप लोगों को पढ़ना है। लिखा है कि सर्वोच्च न्यायालय को परामर्श संबंधी शक्तियाँ भी प्राप्त हैं, याद रखिएगा। न्यायालय को परामर्श संबंधी शक्तियाँ भी प्राप्त हैं। अनुच्छेद 143 यानी एक सौ इकतालीस के अंतर्गत राष्ट्रपति कभी भी सार्वजनिक महत्व के विषय पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकता है। न्यायालय के परामर्श को मानना या न मानना राष्ट्रपति के विवेक पर निर्भर करता है, अर्थात सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श को राष्ट्रपति मानने के लिए बाध्य नहीं है। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रपति न्यायालय के, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श को राष्ट्रपति मानने के लिए बाध्य नहीं है, वो अपने हिसाब से डिसीजन ले सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि राज्य विधानमंडल का गठन, इसके बारे में आप लोगों को लिखना है। लिखा है कि संविधान के अनुच्छेद 168 यानी कि एक सौ अड़सठ के अनुसार प्रत्येक राज्य में एक विधानमंडल होगा, जिसमें एक राज्यपाल और, और एक या दो सदन होंगे, ठीक है, एक या दो सदन होंगे। जिस राज्य में एक सदन होगा उसे विधानसभा और जिस राज्य में दो सदन होंगे उसे विधानसभा और विधान परिषद कहेंगे। याद रखिएगा, ये टॉपिक मैं आपको बता दूं, ये राजनीति शास्त्र है, ये आप लोगों को बस ऐसे ही एक दो बार पढ़ लेंगे तो आसानी से याद हो जाएगा, कोई इसमें घुसने की आवश्यकता नहीं ज़्यादा, ठीक है।
यहाँ पर साफ साफ बता दिया गया है कि विधानसभा और जिस राज्य में दो सदन होंगे उसे विधानसभा, ठीक है, और विधान परिषद कहेंगे। विधानसभा विधानमंडल का प्रथम एवं निम्न सदन तथा विधान परिषद उच्च सदन होता है। किसी भी राज्य की विधानसभा की सदस्य संख्या सिक्सटी यानी कि साठ से कम है और 500 से अधिक नहीं हो सकती, ठीक है, साठ से कम और 500 से अधिक नहीं हो सकती। लेकिन सिक्किम, गोवा और मिजोरम इसके अपवाद हैं, यानी कि जो ये दिए गए हैं इससे कम नहीं हो सकती, लेकिन जो सिक्किम और गोवा है यहाँ पर इसकी जो क्राइटेरिया है उस वो पूरी नहीं हुई है, इसलिए यहाँ पर इनका नाम मेंशन कर दिया गया है, यहाँ पर नहीं है, हालाँकि अन्य राज्यों में है, ठीक है, यहाँ पर लेकिन नहीं है, जो मेंशन कर दिया गया, हाईलाइट कर दिया गया, जिससे कोई क्वेश्चन ना उठा सके कि सिक्किम में है ये कम है या फिर ज़्यादा है, इससे कम है, साठ से कम है या पाँच सौ से अधिक है, इसलिए क्वेश्चन कोई ना उठा सके, यहाँ पर इसलिए मेंशन कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की उत्पत्ति के बारे में आप लोगों को लिखना है डिटेल में, ठीक है। आंसर में लिखा है कि इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी जो भारत में व्यापार करने आई थी, उसने धीरे धीरे संपूर्ण भारत पर कब्जा कर लिया। याद रखिएगा, इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी जो भारत में एक प्रकार से बिजनेस करने आई थी, जैसे कि इस समय इंडिया और आप लोग कह सकते हैं अमेरिका, ठीक है, तो अमेरिका से कोई आए और बड़ी कंपनी हो और वो धीरे धीरे अपने बिजनेस का व्यापार जो भी बिजनेस है उसको बढ़ाए और उसके बाद इंडिया पर कब्जा करने लगे, ठीक है। तो वही बात हुई यहाँ पर। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की उत्पत्ति का मतलब ये हुआ कि इंग्लैंड की ईस्ट ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, जो भारत में व्यापार करने आई थी, उसने धीरे धीरे संपूर्ण भारत पर कब्जा कर लिया और अंग्रेज सरकार इसी के माध्यम से भारत में शासन करने लगे। सन सन अट्ठारह सौ अट्ठारह तक अंग्रेजों का शासन भारत में पूरी तरह से स्थापित हो गया, यानी कि अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ अट्ठारह में भारत में अंग्रेजों का शासन पूरी तरह से स्थापित हो चुका, पूरी तरह से कायम हो चुका था, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे कुछ ऐसी भावनाएँ भारतीयों में पनपी जिससे राष्ट्रीयता की भावना जगी और वह प्रबल हो गई। इसी के परिणाम स्वरूप अट्ठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की चिंगारी फूट पड़ी। भले ही यह आंदोलन असफल रहा हो, लेकिन भारतीयों में राष्ट्रभक्ति की भावना, राष्ट्रभक्ति की भावना जगने में इसे, ठीक है, राष्ट्र भावना जगाने, ठीक है, जगाने में इसे ही प्रथम आधार स्तंभ माना जाता है। इसके बाद भारतीयों के सहयोग से सन अट्ठारह सौ पचासी में, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। भारतीय राष्ट्र, ठीक है, भारतीय कांग्रेस संघर्ष करके अंग्रेजों में, अंग्रेजों से अपने अधिकारों की मांग करने लगी। इसके कारण मजबूरन अंग्रेज सरकार को भारतीयों को सुविधाएँ देने के लिए विवश हुई, ठीक है। तो कुल मिला के भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की उत्पत्ति इसी के कारण हुई है, क्योंकि जब बाहर से आके लोग भारत पे कब्जा करने लगे, यानी कि अंग्रेज, आप सभी को मालूम है कि वो आके कब्जा करने लगे, तो कहीं ना कहीं जब कब्जा करने लगे तो जो राष्ट्र भावना थी, दो देश के और भी बहुत सारे लोग थे, उनमें ये कैपेसिटी नहीं थी सब झेलने की तो वो कहीं ना कहीं उसका आंदोलन छेड़ने लगे और धीरे धीरे वो आंदोलन जो छेड़ा था वो असफल रहा, लेकिन काफ़ी ना कहीं ना कहीं जो जो यानी कि बाहरी थे, जो भी कहाँ अंग्रेज़ लोग थे, उनको कहीं ना कहीं सबक मिला और वो धीरे धीरे करके, ठीक है वो जो मांग थी भारतीयों की, वो जो अंग्रेज़ लोग थे वो पूरा करने लगे और धीरे धीरे सारी चीज़ें होते हुए आप सभी को मालूम है कि अपना देश आज़ाद हो चुका था, ठीक है, और आज़ाद है, आज़ाद पहले ही हो चुका था, ठीक है, अब कंटिन्यू है वही चीज़। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम ध्यान देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन के बारे में आपकी क्या राय है या फिर इसके बारे में आप लोगों को लिखना है। तो इसमें आंसर में लिख देना है कि सन 1919 में तीन ऐसी घटनाएँ घटित हुई जिसमें महात्मा गांधी को आंदोलन प्रारंभ करने के लिए विवश कर दिया। यानी कि 1919 ईस्वी में कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स आई या ऐसी कुछ घटना घटी जिससे महात्मा गांधी, जो कि आप सभी कहते हैं राष्ट्र राष्ट्र पिता हैं देश के हमारे, ठीक है, अब तो हालांकि नहीं है लेकिन है था लगा दिया जाता है, तो उस वर्ड को आप लोग ध्यान मत दीजिएगा, ठीक है। तो वो विवश होकर उन्हें आंदोलन प्रारंभ करना पड़ा। तो इसमें ये बताया जा रहा है कि ये घटनाएँ थी जलियांवाला बाग हत्याकांड, रोलट एक्ट और खिलाफत आंदोलन, यानी कि जलियांवाला बाग हत्याकांड, रोलट एक्ट और खिलाफत आंदोलन, इन्हीं सभी जो थी इन्हीं की वजह से उन्होंने ये आंदोलन स्टार्ट किए। जो इन आंदोलन के आप लोगों को नाम आपने सुना, इन्हीं घटनाओं के कारण जो घटना घटी थी इसी के कारण इन्होंने आंदोलन स्टार्ट किया। महात्मा गांधी जी ने लिखा है कि इन्हीं घटनाओं के कारण मजबूर होकर गांधी जी ने कहा कि हम अंग्रेजी हुकूमत को सहयोग नहीं करेंगे। यानी कि महात्मा गांधी ने कहा जो भी ये अंग्रेज़ लोग राज यानी कि अपने देश पे राज कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि इनकी जो हुकूमत है, जो ये हुक्म जता रहे हैं या फिर ये जो अपना रूल्स अपना रहे हैं, इनके जो हमें वो मानेंगे नहीं, ठीक है, वो उसमें हम सहयोग नहीं करेंगे, अर्थात असहयोग की नीति अपनाएंगे, ठीक है, सहयोग नहीं करेंगे, असहयोग की नीति अपनाएंगे। दिसंबर उन्नीस उन्नीस सौ बीस के, के नागपुर अधिवेशन में असहयोग आंदोलन चलाने असहयोग आंदोलन चलाने का प्रस्ताव पारित हुआ, ठीक है, पारित हुआ कि अंग्रेज़ों का सहयोग नहीं किया जाएगा। यह आंदोलन काफ़ी सफल रहा, लेकिन जब आंदोलन अपने चरम पर था तभी चौरी चौरा कांड हो गया। आंदोलन के हिंसात्मक होने के कारण गांधी जी द्वारा इसे स्थगित करने का निर्णय लिया गया। महात्मा गांधी शांति के पुजारी थे, वे सभी आंदोलन को अहिंसा के रूप में देखना चाहते थे। याद रखिएगा, ये रहा असहयोग आंदोलन, यानी कि किसी भी प्रकार का सहयोग नहीं किया गया जो भी अंग्रेज थे उसमें, तो उन्होंने सहयोग की जगह महात्मा गांधी जी ने असहयोग का आंदोलन छेड़ा था। तो यही कुल मिला के इनका असहयोग असहयोग आंदोलन का जो टिप्पणी थी, आप लोग कैसे थे, कैसे बताइए, समझाइए या उसके बारे में लिखिए। कुल मिला के इसी तरह आप लोगों को एग्जाम में लिख देना है बस।
इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि संविधान सभा का गठन। संविधान सभा का गठन के बारे में आप लोगों को लिखना है, आंसर में लिख देना है कि देश की आज़ादी के बहुत पहले महात्मा गांधी ने कहा था कि भारत शासन भारतीयों द्वारा चलाया जाए या तभी संभव है जब देश का अपना संविधान होगा। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नेतृत्व में जब 1946 में देश की अंतरिम सरकार का गठन हुआ तो इसके बाद संविधान सभा, ठीक है, संविधान सभा का भी गठन किया गया, जिसमें उन्नीस, सॉरी जिसमें तीन सौ नवासी सदस्य जिसमें जुलाई 1946 में दो सौ छियानवे सदस्यों का चुनाव हुआ। संविधान सभा की प्रथम बैठक में, ध्यान रखिएगा, संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई, जिसमें मुस्लिम लीग शामिल नहीं हुए। उन, उसने कहा कि हमारे लिए एक अलग संविधान सभा का गठन किया जाए, जिसके बाद 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद विभाजन योजना के बाद योजना के बाद संविधान सभा का पुनर्गठन किया गया, जिसमें 324 सदस्य शामिल किए गए। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा के कुल सदस्यों की संख्या दो सौ निन्यानवे ही रह गई। संविधान निर्माण के बाद दो सौ चौरासी सदस्य ही थे जिन्होंने उस पर हस्ताक्षर किए थे। याद रखिएगा, ये जो संविधान सभा का गठन हुआ था वो इस प्रकार हुआ था, जिसमें बैठक आप लोगों को मालूम है, जो सर्वप्रथम बैठक हुई विधानसभा की वो 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई, लेकिन इसमें मुस्लिम जो लोग थे उससे सहमति नहीं जताए, यानी कि सहमत नहीं थे। उन्होंने कहा कि हमारे लिए अलग से संविधान लागू करिए, और इसी के बारे में विभाजन के बाद योजना के बाद पुनर्गठन किया गया, फिर उसमें इतने सदस्य शामिल थे। और आप लोग दोबारा से फिर पढ़ लीजिएगा, आसानी से समझ में आ जाएगा क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। कोई ज़्यादा आप लोगों को डिटेल में जाना नहीं है, बस थोड़ा है, आप लोग आसानी से समझ भी जाएंगे। और इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है लिखा है कि भारतीय संविधान के मूलभूत लक्षण, तो जो भारतीय संविधान के मूलभूत जो लक्षण है इसके बारे में आंसर हम आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में जब राजनीति शास्त्र से संबंधित क्वेश्चन आपको बताएंगे तो उसमें इसका हम आंसर बताएंगे। तब तक के लिए आप लोगों को वेट करना होगा, ठीक है। और आप लोगों को ये क्वेश्चन जो आंसर मैंने बताया कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram का चैनल है, लिंक है, ज्वाइन होइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।